आप देख रहे हैं news TV India.
देश का हर दुश्मन होगा परास्त जब बरसेगी मिसाइल अस्त्र। खौफ में आएंगे चीन पाकिस्तान, डर से निकल जाएगी उनकी जान। भारत की पाकिस्तान के साथ सीमा हो या सीमा हो चीन से लगी, दोनों की जगह तनाव अपने चरम पर है। दोनों ही सीमाओं पर भारतीय सेना लगातार दुश्मनों की चालबाजियों से लड़ रही है और उन्हें कड़ी मात दे रही है। इसके साथ ही भारतीय सेना खुद को और सशक्त बनाने में जुटी हुई है। खुद की ताकत में इजाफा करने के प्रयासों के तहत जहां एक तरफ विदेशों से उन्नत और ताकतवर हथियारों का आयात किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ देश में भी हथियारों को और अधिक विकसित करने की कोशिशें चल रही हैं। स्वदेशी स्तर पर भी मिसाइलों और विमानों को विकसित किया जा रहा है। इसके तहत स्वदेशी मल्टी रोल जेट तेजस में अब हवा से हवा में मार करने में सक्षम, ध्वनि की रफ्तार से 4 गुना से तेजी से वार करने वाली स्वदेशी अस्त्र मिसाइल लगाने की तैयारी है। जल्द तेजस में ये शक्तिशाली मिसाइल लगा दी जाएगी। जानकारी के मुताबिक शक्तिशाली मिसाइल अस्त्र को तेजस से जोड़ा जा चुका है। साथ ही अब उसका जमीनी स्तर पर किया गया ट्रायल भी पूरा हो चुका है। ये मिसाइल ध्वनि की गति से 4 गुना अधिक रफ्तार से सटीक वार करती है। ऐसे में इस मिसाइल से दुश्मनों का बच पाना लगभग नामुमकिन है। अब तेजस विमान और अस्त्र मिसाइल का फ्लाइट ट्रायल अगले कुछ महीनों में करने की योजना तैयार की गई है। पूरी तरह से स्वदेशी तकनीक से विकसित की गई इस मिसाइल को डीआरडीओ ने बनाया है, जो करीब 3.8 मीटर लंबी और 7 इंच चौड़ी है। इस मिसाइल का वजन 154 किलोग्राम है। अस्त्र मिसाइल की खासियत यह भी है कि यह मिसाइल किसी भी मौसम में सटीक हमला कर सकती है। यह अधिकतम 100 किलोमीटर दूरी तक के दुश्मन पर सटीक हमला करने में सक्षम है। साथ ही ये भी खबर है कि डीआरडीओ 350 किलोमीटर दूरी की मारक क्षमता वाला अस्त्र मिसाइल भी बना रहा है, जिसे अस्त्र मार्क 3 का नाम दिया जाएगा।
ताज़ा न्यूज अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें।
News TV India पर।